समय की गती और प्रेम के रहस को समझना बहुत ही मुश्किल है लेकिन जब बताती सचे प्रेम की तो स्री राधा और स्री केश्ण के रिस्ते का उधारण दिया जाता है श्री राधा और स्री केश्ट का इस धर्ती पर अफ्तार लेना मानल सबता को प्रेम का सही मतलब बताना है पूर्ण है स्री केश्ट तो परिपूर्ण है स्री राधे अंत है स्री केश्ट तो अनंत है स्री राधे प्यार को पाना या खो देना सिर्फ नाम मातर नहीं है ये तो एक अन्मोल, पवित्र और भावना करिस्ता है जिसमें ना कुछ पाने का भाव होता है और ना कुछ खोने का जिसके प्रती प्रेम महाव होता है उसके तो सिर्फ नाम माते से ही आत्मा को पर्मानल प्राप्त हो जाता है प्रेम कामना, लालसा, वासना और आसकती से परे एक आत्मिक, आध्यात्मिक, भावात्मग, शब्द रहित, अद्बुत और आलोकिक एहसास होता है प्रेम की शक्ति मनुस्य को शक्ति साली, इमानदार, निश्टावान बनने के लिए परिर्ट तो करती ही है, साथ में उसके मन, चित्द और हिर्दे को एक सुन्दर अनुभग प्रदान करती है। दोस्तों अगर आप किसी को कुछ उपार देना चाहते हैं, तो निस्वार्थ प्रेम रूपी उपार उसको दे सकते हैं, क्योंकि इस उपार से बड़ा दुनिया में कोई उपार नहीं है। सिरी कबीर दास जी ने भी कहा है, प्रेम ना वारी उप जै, प्रेम ना हाट बिखा है, राजा फिर्जा यही रुचे, सिस्द ही ले जाए।